हलो फ्रेंड्स स्वागत थे प्राची ब्लॉग इवेंड्स में आज मैं बनाने वाली हूं चावल की टिक्की जो चाय के साथ आप खा सकते हैं इंज्वाइ कर सकते हैं तो शुरू करते हैं उसे बनाना तो यहां पर मैंने चावल ले लिया है थोड़ा सा चावल सुबा का बचा हुआ चावल है उसी से मैं बनाऊंगी चावल की टिक्की जो खाने में बहुत ही टेस्टी होता है तो इसके लिए मैंने थोड़ा सा चावल ले लिया यह बचा था सुबा का और उसमें डाल लेंगे एक कटा हुआ प्याज बारीक डाल लेते हैं उसमें कटा हुआ प्याज बारीक और डालेंगे उसमें कटा हुआ लेशन थोड़ा सा हरी मिर्च डालेंगे एक हरी मिर्च है मैंने कट करके लिया था और धनियाक पती डाल लेते हैं थोड़ा सा अद्रक यह कद्दू कस किया हुआ अद्रक है इसे भी हम डालेंगे इसमें और थोड़ी सी कलाउंजी है और अजवाइन है इसे भी हम डालेंगे थोड़ा थोड़ा ले लिया है मैंने और जीरा है छोटे चमच से आदे चमच जीरा साथ में हल्दी डालेंगे एक चमच हल्दी डालके को इससे क्लार अच्छा आईगा हमारे टिक्की का है और श्वादननिसार법 दोड़ा दालेंगे आपने sam Canadian और चिली फ्लेक्स है घर का कुटा हुआ चिली है तो उसे भी डाल लेंगे साथ ही एक चुट्टी हींग डालेंगे और यह चाट मसाला है एक चमच इसे भी हम डाल देते हैं इसमें यह कॉर्ण फ्लॉर है दो से तीन चमच इसमें कॉर्ण फ्लॉर आरा रोट जो भी आपके पास हो इसे डालिए बैंडिंग में अच्छा रहता है बैंडिंग करने में और इसे मैस करते हुए अच्छा सा मिक्स करिए जरूरत पढ़ने पर थोड़ा सा फानी इसमें ले सकते हैं पर बहुत जादा नहीं लेजिए और यह मैंने इसे बढ़ियां सा मैस कर लिया है तो थीलियों पर तेल लगाते हुए इसका गोल गोल टिकी बनाएंगे अलका सा दबाते हुए टिकी बना लेंगे बढ़ियां सा दबाकर ही बनाएं इसे ताकि जब हम डीप फ्राई करें तो यह फैले नहीं कड़ाई में जाके वैसे आरा रोट डालने से यह फैलेगा नहीं इसलिए दो से तीन चम्मच आप इसमें डालिए जित्ता चावल है उसी इसमें डालने पड़ेंगे इसको गोल कर लेते हैं चाय तो इसे आप गोल करकी फ्राई कर सकते हैं और मैं यह थोड़ा सा टिकी का रूप दे कर ही इसे बनाऊंगी और मैंने सारी बना लिए टिकी आपने तो इसे अप तलेंगे हम तलने के लिए गैस को अन कर लेते हैं उसके पाइन रख लेंगे और उसमें अपने पसंद का आयल डालेंगे जो आपको खाने में पसंद हो आयल तेल को गर्म होने देंगे और जब तेल अच्छी तर से गर्म हो जाए तो ही हम उसमें अपने टिकी को डी फ्राई करेंगे फुल फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे अपने टिक्यों को डाल लेते हैं इसे उलट देते हैं अच्छी तरह से गोल्डन राउन हो जाने पर दोनों तरफ से शेक लेंगे इस साइट से भी अच्छी तरह से एदम शेक लेंगे और तभी हम निकालेंगे और अब देखिए मेरा शेक चुका है तो इसे निकाल लेते हैं और अब दूसरा बैच भी हम इसे तल लेंगे लट देते हैं एक साइट का हो चुका है इसे भी तल के हम निकाल लेंगे और यह देखिए मेरा बन के टिकी तयार हो चुका है जो खाने में बहुत ही टेस्टी और कुरकुरा लगता है बहुत ही क्रिश्पी होता है इसी तरह से आप भी बनाएए बचे हुए चावल का और चाय और कॉफी के साथ इसे इंज्वाए करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिए चैनल पे नए है तो सब्सक्राइब करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक